हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे why an iron nail sinks in water and why floats. मतलब एक जो जहाज होता है वो पानी पे कैसे तैर जाता है, वहीं पे एक छोटा सा Iron nail वो कैसे डूब जाता है। इतना बड़ा जहाज तैर गया और एक छोटा सा Iron nail डूब गया, ये तो नाइंसाफ़ी हुई ना। देखते हैं कैसे। सो, इसके पीछे का सिंपल सा एक लॉजिक है और इसके पीछे का एक सिंपल सा प्रिंसिपल है जो कि है हमारा Archimedes Principle. क्या है Archimedes Principle? ये क्या कहता है? ये कहता है कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट पानी में अगर जाएगा, ठीक है, अब इसको मैं पूरा स्टेटमेंट यहाँ पे लिखने वाला नहीं हूँ, मैं आपको सिर्फ बता दूंगा, आप समझ लो उसे कि कोई अगर ऑब्जेक्ट पानी में अगर जाता है तो जो पानी है, ठीक है, जो पानी है वो उसके ऊपर एक अपवर्ड फोर्स लगाती है, ठीक है, क्या एक अपवर्ड फोर्स लगाती है। इसको आप सिंपल से पता कर सकते हो कि क्या सही में अपवर्ड फोर्स लगता है या फिर नहीं लगता। आप एक बॉटल को लो जिसमें पानी भरा हो, ठीक है, बॉटल को लो जिसमें पानी भरा हो और उसको थोड़ा ऊपर से ऐसे पकड़ो तो आपको लगेगा कि हाँ वो नीचे की तरफ कुछ खींच रहा है, बॉटल आपको नीचे की तरफ खींच रहा है। तो आपको अपने इस यहाँ से अगर ऐसा आप पकड़ोगे तो यहाँ पे कुछ दबाव महसूस होगा। लेकिन वहीं को अगर एक बीकर में, बीकर में कुछ पानी हो और उसमें आप उस बॉटल को थोड़ा सा डुबा दो, सो आपको ये जो दबाव महसूस हो रहा होगा ये थोड़ा कम होगा। सो ये कम क्यों हो रहा है? क्योंकि कोई ना कोई फोर्स नीचे से इसका मतलब एक्ट कर रहा है, तभी ये दबाव कम है। सो ये क्या बता रहा है? ये बता रहा है कि जो वाटर है वो एक अपवर्ड फोर्स जनरेट कर रहा है। अपवर्ड फोर्स बॉल, ये आपके बॉटल के ऊपर जो बीकर है, बीकर में जो पानी है वो जो है आपके बॉटल के ऊपर एक अपवर्ड फोर्स लगा रहा है, जिसके वजह से आपने जब पकड़ा है उस बॉटल को, तो आपने जब उसको पकड़ा है तो आपको उसको, उसको पकड़ने के लिए कम फोर्स लगाना पड़ा है। मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे। सो Archimedes Principle इसके बाद आगे ये कहता है कि अगर आप उस बॉटल को, ठीक है, बॉटल को डालोगे अंदर, बॉटल को अगर आप पकड़ के पानी में डालोगे तो क्या होगा, पानी का कुछ पार्ट डिस्प्लेस होगा, पानी का कुछ पार्ट डिस्प्लेस होगा। समझ में आया? अभी इसको प्रूफ कैसे करें पानी का सही में कुछ पार्ट डिस्प्लेस होगा कि नहीं। एक आप बीकर ले लो, क्या ले लो आप, एक बीकर ले लो जिसमें हाई लेवल तक, पूरा एकदम अपर लेवल तक यहाँ तक पानी भरा हो, ठीक है, पूरा पानी भरा हो, और इसमें एक आप बॉल डाल दो, क्या डाल दो, बॉल डाल दो। तो होगा क्या, आप जब इसमें बॉल डालोगे तो कुछ जो पानी है, इसका जो कुछ पानी है वो बाहर निकल आएगा। क्या बाहर निकल आएगा? अब जो ये पानी बाहर निकल आया, ठीक है, यहाँ पे मान लो ये पानी बाहर निकल आया, ठीक है, अब ये जो पानी बाहर निकला है, इस पानी का जो वेट होगा, वेट, क्या वेट, याद रखना मैंने मास नहीं बोला है, मैंने बोला है वेट, मैंने मास नहीं बोला है, मैंने बोला है वेट। तो इसका जो वेट होगा, वेट जो होगा, अगर वो इक्वल है इस बॉल के वेट के, अगर वो इक्वल है इस बॉल के वेट के, वेट के, इस पानी का वेट, इस पानी का वेट जो है इस बॉल के वेट के अगर इक्वल है, ठीक है, तो क्या होगा, ये बॉल जो है, ये बॉल जो है ये फ्लोट कर लेगा, ये पानी के ऊपर फ्लोट करेगा। क्या होगा, ये पानी के ऊपर फ्लोट करेगा। लेकिन वहीं पे अगर इस बॉल का वेट, अगर इस बॉल का वेट इस पानी के वेट से, इस पानी के जो डिस्प्लेस हुआ है, जो पानी इस वाले पानी के पूरे नहीं, ये जो पानी डिस्प्लेस हुआ है इससे ज़्यादा होगा तो ये डूब जाएगा, इससे ज़्यादा होगा तो ये डूब जाएगा। क्यों? अगर इसके बराबर होगा तो ये जो अपवर्ड फोर्स है, जो अपवर्ड फोर्स पानी डालेगा और जो डाउनवर्ड फोर्स इसकी वेट की वजह से लगेगा, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और वो आसानी से फ्लोट करेगा। लेकिन वहीं पे अगर इसका वेट ज़्यादा होगा तो ये ज़्यादा अंदर तक चला जाएगा और डूब जाएगा, ठीक है। सो यही केस होता है Iron nail और शिप के साथ। क्या होता है शिप के साथ? शिप मैंने अच्छा से नहीं बना पाया है, जैसा भी है आप समझ लो। तो Iron nail जब आप लेते हो, ठीक है, एक Iron nail, दोनों आयरन के ही बने होते हैं, ये भी और ये भी, ठीक है। सो ये एक Iron nail समझ लो, इसको आप एक Iron nail समझ लो। सो ये एक Iron nail है, इसमें क्या होता है, इसके साथ क्या होता है कि ये जब पानी में आप डालते हो तो ये जो वाटर को डिस्प्लेस करता है, जो वाटर को डिस्प्लेस करता है वो कम होता है, ठीक है। उसका जो वेट है इसके वेट से कम होता है, इसका वेट उसके मुकाबले ज़्यादा होता है। सपोज करो कि इस वाले वेट को, जो ये वेट है पानी का, जो डिस्प्लेस लिक्विड का वेट है, उसको हम लोग बी से डिनोट करते हैं, ठीक है, उसको हम लोग वी से डिनोट करते हैं, बी से, और इसके वेट को हम लोग डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, क्या, डब्ल्यू से। सो हमने क्या बोला, अगर बी इक्वल्स डब्ल्यू होगा तो फ्लोट करेगा। अगर बी, बी क्या है, बी ज़्यादा होगा, बी अगर ज़्यादा है, ठीक है, अगर ये ज़्यादा है और ये कम है तो भी चांसेस है कि फ्लोट करेगा। लेकिन अगर बी कम है और डब्ल्यू ज़्यादा है, ठीक है, अगर डब्ल्यू ज़्यादा है मतलब वेट ऑफ द बॉल ज़्यादा है और weight of the displace liquid कम है, तो ये फ्लोट नहीं करेगा, तो ये फ्लोट नहीं करेगा, ये डूब जाएगा। सो इस केस में क्या होता है, इसका जो वेट है, इसका जो हमने माना है वेट, इस केस में ये वाला कहानी बन जाता है, इसका जो वेट ज़्यादा हो जाता है और, अ, जो अपवर्ड फोर्स है उसका वेट कम हो जाता है, उसका वेट कम होता है, जिसकी वजह से ये डूब जाता है। लेकिन शिप के केस में, शिप को कुछ इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है ताकि वो बहुत ही ज़्यादा लिक्विड को डिस्प्लेस कर सके। बहुत ज़्यादा लिक्विड को डिस्प्लेस करेगा तो उसको वो ज़्यादा अंदर तक, अंदर तक जाता है, ज़्यादा लिक्विड्स को डिस्प्लेस करता है, ज़्यादा वेट को डिस्प्लेस करता है। इसका जितना वेट होता है उतना ही वो डिस्प्लेस भी करता है। उसको ऐसे डिज़ाइन किया जाता है कि जितना इसका वेट है उतना ही वो डिस्प्लेस भी करे, समझ में आया? सो उतना ही वो डिस्प्लेस करता है। तो इस केस में क्या हो जाए होता है, जो अपवर्ड फोर्स पानी के द्वारा लगाया जाता है और जो, जो पार्ट इसका, जो पार्ट इसका पानी के अंदर होता है, कुछ पार्ट शिप के पानी का अंदर भी होता है, ये भी आप जान लो। ये नहीं होता कि पानी के ऊपर ही वो पूरा फ्लोट करे, पानी के अंदर भी कुछ उसका पार्ट होता है। तो जो पानी के अंदर जो पार्ट होता है और जो अपवर्ड फोर्स लग रहा होता है, दोनों सेम होता है, जिसकी वजह से शिप आसानी से फ्लोट कर पाता है और आयरन, आयरन का नेल डूब जाता है। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे ही और कॉन्सेप्ट्स के लिए सब्सक्राइब दिस चैनल। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।